आजिए लगी में शैतान इल्लाई वर्रजीम, बिसमूल्ह रह्मान रहीम, इनल्लहाव मलाइका तहूँ यसल्दुन आले नबी, यायोव दजीन आमरू, सल्दुन आले है वसल्लीमु तस्लीमा, लाहमा सल्दुन आले हैं लाजीम मैं हुजाविज नपी और आप देख रहे ह है, आज हम उनके साथ मौझूद है, और हमारे साथ जो शक्सियत मौझूद है वो इंतहाई बैने रखामी शोरा की आफ्ता, नौहाव एर्फान आजा, जनाब इर्फान है पर इजी साथ, वेल्कम तू 512 चैनल जाओं, एर्फान भाई, सश्टे बैने दुआ को बहुत बह हमारे अज़र वारे को बदाई है, खाओ जब ल्लाहि मन शेयतान लेइन रर्जीम, बिस्म ल्लाहि रर्रह्मान रर्हीम, अलहंदो ल्लाहि ल्जी जा लना मिन बतमस्कीन, देविलात मिरलमुनीन ली इबन अबतावलिव लिए सलाम, सलावार, अल्लाहिमा सल्ल्य आला मु वालियाने हैदर कर्राब, आप सब को सबसे पहले मेरा सलाम यकीदत, तोफ़ा यालिमदत, बादो हमारे जावज साब में जो सवाल किया है, कि मैं अपना वाई सफर कब से शुरू किया, तो पहले भी मैं आप सब को यह बता चूँ करूं, कि हमारा सबसे बोड़ा मदरसा जो है, वह हमारी माओं की आवोश होती है, और सबसे पहले हम वही से अपने किसी भी इल्म का, किसी भी मतलिये सफर अजा हो, या सफर विला, या दुनियावी सफर हो, उसी मदरसे से शुरू करते हैं, तो चार मिसरों से आगास करूंगा, कि मा की आवोश में वो जाम दिया है मैंने, लब हिलाए तौली नाम लिया है मैंने, और मिली गुवत जंबिश, जो मेरे हाथों को, गोद में मातम शबीर किया है मैंने, तो अपतदाई सफर जो है वो, अपनी मा की गोद से, उनी से लोरियों में नहे सुनके, और नादे अली सुनकर, खैबरो खंदक, बदर अखत के वाقियात सुनकर, खुद भी बहुत अच्छी अजातरा थी मेरी वालदा, बहुत अच्छी नौाखान थी, तो उन से ये सथ तमाम जा है याह सुनकर अजयाई, जो मौला के करबला का वाकिया, और अमीर काइनात, अमीर अमेर मौमनीन अली अबिताल भीनिताली बि कि या कि पर दूसरी तरह shutting कि आने के हमाले से आपने माशाआला ला कर दो चावार ने कि आगा है, त्रहसे पर मोहीत.. तो आ दो कई कर दूसरी तरह का कईूष की है या मरसियाговानी के हमाले से आज़े, आप्हे की हो गयाओ já अपने ..। आस्लियारम शवयवा करेmy ? तो ये जितनी भी सब पर मैंने कोशिश की है कि मैं मनगबत खानी भी करूं मैंने सोस खानी भी की है मैंने कसीदे भी पढ़ें मैंने सलाम भी पढ़ें लेकिन मेरी परसनल मैं ये सोचता हूं कि इर्फान साथ आप अभी नौहा ठीक से नहीं पढ़ सके हैं मुझे नहीं लग कि अपने आपको इतना हमबल तरीफे साभी बाइन अच्छा जाएं पर देखते हैं जो है इतने इस नाम ले नहीं पर सकते हैं आप अपने बद्चे बारे बताई कि वह इस हावाले से नौहास ऑने के अवाले से जो है जो है जो है ट्रेनिंग यह रहें बाप यह वह अच्छी बात है देखिए मामला यह है कि अब ने बेटा एक बेटा है माशा आला इसी घाने की खिद्मत करने कई सिला मिलाए कि काइनात की सबसे बड़ी नहीं जो कि अवलाद और बेटा है तो माधर रहसनायन मुझे उस नहीं बीना वाजा दो रहमते इस नहीं है मे मेरी तो जैसे मैंने आपसे अपने इस इंटर्विव के इकतवा में कहा था कि हमारा पहला मदरसा माओं की आगोश होती है तो वह अभी उस मदरसे में है अभी उनका सफ़र इस तरह से क्योंकि यह आदतं नहीं करना है जिकर इसे इबादत हमस्किए आदत और इबादत में और फर्क है तो आपसे साई बात पूर इंटर्व कर रहा हूँ लेकिन यह ऐसा चलाज जो ऐसे घराने से मुतमस्क है के के इस के अंटहरा में है ? आप सलामत रहे हैं। मैं नहीं चाहूंगा मेरी ऑलात्कों मेरे घराना का जा आए। हम सब महमद आरे महमद के घराने से तो इसलिए ये सारी नेमतें ये रहमतें और अबरे रहमत जो हम पर हमारी पैदाईश से लेकर राज्टा को और इंशालला कबर तक बरसता रहेगा ये इसलिए बरस रहेगा तो मैं नहीं चाओंगा लोग मुश्किल में जमाने की तरफ देखते हैं चुके मैं नहा खान हूं तो मेरे बेटे का रुजहान भी नहाखनी की तरफ ही है और हो माशालला अच्छा बाई रहे हैं लेकि अभी क्योंकि उनकी दुन्यावी तालिमात की तरफ ज़ादा आ जो है वो दीनी और दुनियावी तालिमात की तरफ उनका हवारा भी जादार रुजहाने की यह पता होना चाहिए कि यह क्या कर रहे है तब लेकर रहेंगे शौक यह नहीं उनको यह काम कराना है उनको यह बताया जा रहा है भी से कि बटा यह अबादत है इसे शौक और आदत के साथ मत करना इसे समझो कि यह है क्या फिर तुम इस तरह आना तो माशाला वो परवरिश इस तरह से करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो इस लाइख बने के इस तरह आ जाए इस तरह हमारी वालदा और वालिद में हमारी परवरिश की हम कोशिश करते हैं वैसे तो ख़र शायद हम नहीं कर सकते क्योंकि जमाना फी जमाना बहुत मुश्खिल हो उस तरह से तर्वियत करना लेकिन हमारी कोशिश यह है कि उसी तरह से तर्वियत की जाए है और है इस तरह में एश्याँ अच्छा, अब थोड़े सी डिफेंग तॉपिक से आता है, आप ने मैं शॉणलाष मॉं मालग में अजडारी के लुगhen Scorp die ही आप पलिषटर्स में क्या रिफेंगर जडेंड साथ है आप आ dato प्रक्राम शवारते हैं कि ये मादर रहसने ने जितना मज़र करम रखा मैं उन पर ऐसी हजार जिंदगे भी खुर्बान करूं तो कम है तो हर वक्त मैं ये कहता रहता हूं कि मौला तेरा लाख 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 शुक्र कि तुमें मुझे शुदादी कॉमेंट से मेरे हर वक्त ये शुक्राना रहता है कि बीबी आपने अपने घराने से मुझे मतमस्थिक रखायर या आप ही का फायद है या आप ही की करम नावाजी है दुमिया में जहां कोई भी मैंने नौखानी की मेरा तो एक ही काम रहा है के मिमरे हुसाईन पर जाकर या हुसाईम या हुसाईन करना फर्ष उसाईन चा करना और नौखानी की तरफ बस सारा का सारा जहन रहा है कल्चिर्ज जितने देखें बज़र्गों से मैने यू सुना है कि अगर सकाफ धटा दी गया अज़दारी में से तो बहुत प्राब्लिम हो जाएंगी हर आदमी अपने मिजाच से काम करता है जैसे सिंद्ध की बहुत जैसे हाला है जैसे टंड़ जान है जैसे हैदरबाद है मैंने मुक्तलिफ इलाकों में देखा है कि वो ढोल बजाते हैं याहुसें करते हैं जैसें के मातम भी कर रहे हैं डोल बजाते हैं याहुसें याहुसें कर रहे हैं वो अलम लेकर जो है उसको जिस तरह मार्च की जाती है इसी तरह से वो लेकर चल रहे हैं तो मुक्तलिफ जगाओं का मुक्तलिफ तरीके से मैंने मकसद लेकिन सबका एक ही है हुसानियत का पर्चार तो हम यह नहीं देखने चाहिए कैसे कौन कर रहा है हमें देखने चाहिए वो क्या कर रहा है क्या मकसद हावी है इसके इस अमल पर तो मैंने हमेशा यह देखा है कि मकसद हावी है मैंने हिंदू को हिंदुस्तान में जब मैंने देखा कि हिंदू जुल जना के पैरों में दूर डालते हैं उनको अपने बच्चों को लाकर उसकी जारत कराते हैं और फूल बरसाते हैं और बहुत ज़्यादा एहतराम करते हैं मैंने बहुत ज़ादा और ऐसे ये सिर्थ ये ये तो फिव्य 찾। पाइस था।hen दुनिया में जैसे अभी मैं अमरिका ses बैठे हूं बैठा हूं मैंने अधिवा कि यहांगे है बच्चे याज़ा बिस्गों कर रहे हैं। रहे हैं, नमाजे पढ़ रहे हैं, जियारात पढ़ रहे हैं, अधिसे किसा, दुआ एकुमेल, तमाम तर इबादात में मसुफ हैं, तो भई बहुत सलाम है इन वालदें को के इन जगाओं पर रहके भी वो अपने बच्चों को दर मुहम्मद और मुहम्मद से मुतमस्क रखे हुएं, और आपसे भी चाहूँगा कि मेरे लिए दुआ किजए कि बीबी मुझे अपने घराने से हमेशे मुतमस्क रखे हैं, अब इसकर आपकी जो भागास किया है, तो आपकी खेल में वह बहुत आशा करामत हैं जो आपकी शार्व कर मना, और जो आपको बहुत ज्याद ऑगास कि अमाम मुम्म्मद बाकर लिए सलाम फरमाते हैं, अब अब जादी जहरा की तजबी से बढ़ा कोई और अमल होता तो हम हमारे जब हमें तालीम दे कर जाते हैं, तो 2001 में मज़रादी साब ने कलाम मुझे दिया, तो था सकी नहो अठो, मुरी जाओ अठो, रहाई मि हमें सुना गया बहुत पजिराई मिली और मैंने बगाइदा मुझे पहली बार ऐसा मैसूस हुआ कि हां कुछ हुआ है क्योंकि हर घर से इस कलाम की आवाज आ रही होती थी जहां भी मजलिस होती थी बच्चे हों खवातीन हों या कोई भी जो इंजमन जलूसों में ने देखा कि बड़ी बड़ी इंजमनी जो है ये कलाम पड़ रही है तो बहुत सारा बहुत अच्छा लगा दोजार दो में फिर एक कलाम मुझे मज़राबदी साथ ने दिया या जहरा है म बीर का जाकिर, उमशब बीर का जाकिर, मैं पंजो पे चलती रही बाबा, आप गरीब बतन, मैं भी गरीब बतन, घाजी पासा के नहां रहना और नोंके मैज़ा पे ठहरता है अबास का सर, फिर शजादी ने और एक इस्तवासा, बीबी जहरा ये दूआ आपके दरबार मे इस तरह से मतवातिर कलाम, शमा से शमा जले, सिलसले जारी रहे, हम रहे या ना रहे, यह अज़ादारी रहे, तो ये कलाम मेरी पहचान बने, और मौला ने रहे सलाम अधिश्ग हुसेनी जिसमें हमने बहत्तर शौदा के तज़कर आति हैं किया हैं उनके इस्मा, वो सब ल तुसरा दुसरे के बात तीसरा बॉला ने मेरे कोई कमान नहीं इसमें इस सब मादर हसनायम की अता और उनकी नजर करम का नतीज है अच्छा एपनमाई आपके नाम महुखानी के हावाद से बहुत ही बड़ा नाम है और आपके लाखों की ताला में पहरे आपके पसंदीदा महुखान कोई बहुत है देखिए अभी एक इंट्रिव्यू लिया गया मुश्टा में में बाकर साब है जर्मनी मोटर है और ने लि दोग्हाजर भाए और जज्यों भाए आफ़ागढ़ बाए और शजन साब जिनने मने नहीं सुना में देखा नहीं है सुना है उनको मैने विडियो में लेकिन मैने देखा नहीं तो जो उस दार्क कर करने 1 ली साथ हैदरी नी बस्ती के और मुक्तलिफ जो शीनियर मौखान थे उन सब को मैंने देखा उनको सुना लेकिन जब हमने होश समाला तो हमने देखा कि एक सूरज अपने खूब जो है चमक अब अब अताब से चमक रा उसका नाम था नधीम रजास-harwa सफीर अज़ा जणा नधीम रजास-harwa तो उनी को देखा और बहुत सुना उन से पढ़ने के हमाले से बहुत कुछ शीक्छा मैंने बगाईद मैंने बैट के मैंचे कुछ सिखा है नहीं क्या हो बैठो हम तुम सिखाते हैंyty में बताते हैं नहीं लेकिन क्युंकि वह आदूने को मैंने हमेशह से एक उन्विरसटी समझा है इस उजओँदारी के हवाले से उसादमी को मैंने हमेशह उन्विटि समझा है और उस आदमी के काम है बहुत नौहाखानी पूरी दुनिया में मतारिफ करा अर्दू नौहाखानी खास्तार से पूरी दुनिया में मतारिफ कराने में सबसे बड़ा हाथ बलके मैं तोओंगा पहली बार किसी ने इतना बड़ा मौला में किसी को मकाम बख्षा कि उसने अर्दु नौहा खानी को पूरी दुनिया मतारिफ करा है और हर रंग हर नसल के लोग उस आदमी को जो है उसके फैन हैं उसको सुनते हैं और मैं खुद भी बखाते हैं खुद उनकी नौहा खानी का बहुत बड़ा फैन हूँ और बहुत कुछ शीखा उनसे मैं तो नदीब रहसरवर साब का मैं बहुत बड़ा खानी मैं पढ़ने वाले लिजन्ट हसन सादिख साथ कमाल टेक्निकल पॉइंट अफ यू से ही इस मौला से में रिद्वा है कि उनको से अपने में बहुत बड़ा था फरमाएं उनको मौला इस हावाले से टेक्निकल पॉइंट आफ यू से ये कलग सैग्में तो इस हावाले से मैं फैन हूँ हूं हसन सादिख साथ का लेकिन बहुत मदीम सारवर साथ के बाद मैंने उनको होश समाला तो मैंने एक ही आवाज मेरे काहन में आई सारी दुनिया में उसका नामे सफिर जान दिल्वा सरवा अगर आप दो मिसरे नदीम उता सुर्श आपके कोई सिरा दे तो बड़ी नमादिश आपकी है जजाकि आप आप तमाम अज़दारों से मैं गजारिश गावा जबलन अरे सवा सपा्मां अरे सल्वाद अर उस हजी नौ खान की सेटो सलामति के लिए और उस दुरा के साथ 55 काहन मेरे सरु υख घूर्य के लिए एक बार मिलकर नौ अल्हुमा सुल्याला महम्मा अल्य महम्मद नदीम सर्वर्ण साब के कलाम पढ़ना ऐसे है कि जैसे सूरज को चराख दिखाना है मैं वैसे नहीं पर सकता हूँ लेकिन कोशिश करूँगा क्योंकि आप में कहा है कि में पढ़ हूँ अल्हुमा सुल्याला महम्मद मैं अपने तमाम मुम्मिन से और तमाम अज़बारों से बिजारिश करूँगा कि नदीम सर्वर्ण साब की से तो सलामती के लिए एक बार मिल कर दावाज बला नारे सलवात अल्हुमा सुल्याला महम्मद अल्हुमा सुल्याला महम्मद सलाम नाना के रोजे सलाम मां के मजार मेरी शरी के सफर बनके साथ चल अम्मा सफर पे जाता हूँ कपड़े मेरे बदल अम्मा लिबास खुद सजादे लिबास खुद सजादे बतन पे एक बार सलाम नाना के रोजे सलाम मां के मजार माशाला खुद आपको इसका जज़र ले अरी शाह मर्दा हिमामन नाजरीन हमने सोचा कि इंटर्विव को थोड़ा एक दूसरा रुख दिया जाए दूसरा रंग दिया जाए लहाजा हम आएं इस वक्त मैरिलेंड में मैरिलेंड की जो रियास्त है इस वक्त हम मौजूद हैं नैशनल हारबर में यह नैशनल हारबर काफी सजाया गया है यहाँ पर क्रिस्मिस की आमद आमद है काफी लोग यहाँ पर विजिटर राते हैं हर साल और मुक्तलिफ यहाँ पर देखा जा सकता है कि आप मेरे बैगराउंड में फेरिस वील है आप देख सकते हैं और पीछे मेरे एक स्कल्प्टर बना वाए हाई है हमरे सूचा के यहाँ पर भी कुछ आज़ादारी क्योंकि कोई हद नहीं होती लहाजा हम मैरिलेंड में भी कोई कसीदा और कलाम इर्फान याज़ा की आप उनकी तरफ चलते हैं आप इस यह इसाथ हमारी टीम भी मौजूद है इर्फान याज़ा की टीम जिसके हवाले से वह थोड़ी हम उस हवाले से भी बात करेंगी तोड़ी इपान याज़ा से जी इर्फान बई कैसे मैसूस करें हैं मालेकूं कैसे आप तीक हैं यहाब याब बहुत अच्छा माशाआलला बहुत ही अच्छा नएने मनाज़र कुदरत के देखने को मिलने हैं और वैसे भी आपर क्रिसमिस सीजन चल रहा है माशाआलला उसकी आमद आमद है तो उस हवा माशाला गुट वेरी गुट काफी सर्दी हैं आप जैसे क्या महसूस कर सकते हैं इस वक्त अगरीबं शिक्स्ट या च्छी या साथ है इंग है डिग्री सेल्सियस है और इंग फॉर्डी स्री फेरिन हाइड है तो हम इस वक्त आपके यह एक दम से आपके दिमाग में कैसे आय तो इस वक्त हम नहीं सुचा गए हमाई टीम ही मौजूद है तो इसी महाने जो है मुटरिफ लोगों की फर्माईश होंगी वो कलाम यह हमने सुनने की साद़ हासिल कर सकेंगे तो हमाई इस साथ इस वक्त इस वक्त आरफान यह साथ टीम मौजूद है तो आप कि किसी की घर के अंदर इर्फान भाई जो आपने वो कलाम जो पड़ा था हुसे रहा हुसे बागर इर्फान भाई यह पूसे यही लोगों हम भी यही चाते है कि चाफ कि आ इखे बर्महमदावलेमहम्द सलवा लामा सले लामा महमार लाम यही हमेशा से زندگی کا مقصد رہا ہے کہ ذکر حسین سارے دنیا میں کونے کونے میں گوشے گوشے میں عام کیا جائے तो چار مصرے ہمارے عرشہ جعفری صاحب کی حکم کی تعمیل میں اور ہم میرے حبیب کے حکم کی تعمیل میں پیش کر رہا ہوں دیکھئے گا بسم اللہ سنا گھبراؤ حسین وارس ہے علی کا نعرہ لگاؤ حسین وارس ہے وموس نام کیا سوال جو اللہ سے میں نے جنت کا کیا سوال جو اللہ سے میں نے جنت کا سدا یہ آئی کہ آؤ حسین وارس ہے غم سے نہ گھبراؤ ماشا ماشا اللہ جدہ اللہ ہمارا آگے بڑھتا رہے گا ابھی اس پڑاؤ سے ہم آگے کی طرف جائیں گے اور یہ بہت خوبصورت جگہ ہے ہماری نیشنل ہارور اور اس میں گے لارڈ ہوتل ہے اس کے اندر انہوں نے نیویئر کے سسلے میں بہت ڈیکوریشن کیوئی ہے اس میں بھی ہم ماشا سیگمنٹ ایک انٹریو کا وہاں لیں گے اور سب ملجل کے اس رات کو ہم مزید اور سپیچول بنائیں گے اور اس میں اور خوبصورتی پیدا ہوگی میں یہی میسیج دینا چاہتا ہوں ہمارے ارفان بھائی نے جو محبتوں کے سمندر یہاں بہائے اور اتنے ہی دریہ محبت کا یہ لے کے جائیں گے اور بہتی لوگ ان سے اتنے اٹیچ ہو گئے اتنے جذباتی حد تک لوگ ان سے محبت کرتے ہیں کہ ان کے جانے کے بعد کل ان کی روانگی ہے اور اس کے جانے کے بعد ہر آدمی افسودہ ہوگا اور ارشد بھائی تو خاص طور پر کیونکہ ان کے گھر کی رونک تھے اور ان کے گھر میں ماشاءاللہ ہر وقت چوپال لگی رہتی تھی اور کھانے چل رہے ہیں اور سمسے چل رہے ہیں اور چاہے چل رہی ہیں ارفان بھائی کے ساتھ تو چلیں انشاءاللہ ہم آگے کی طرف بڑھتے ہیں بسم اللہ بسم اللہ نعرہ ہیدری ناظرین جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ مختلف انہوں نے کلام پڑھا اس وقت ارفانی آزان حسین وارث ہے ہم مزید اس کو کنٹیلیو کریں گے اور کس نئے مقام بھی چلتے ہیں ہم آئے ساتھ رہی ہم آئے ساتھ رہے ساتھ رہے ناظرین اب ہم موجود ہیں کرسپس ٹریک کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں بڑی خوبصورت لائٹنگ ہوئی ہوئی گیا یہاں پہ کرسپس کی وجہ سے بہت خوبصورت مناظر ہیں اور ہمارے ساتھ جو ارفانی آزان موجود ہیں ہم ان سے یہاں بھی ان سے فرمائش کریں گے کہ وہ ایک کلام ہمیں مزید سنائے اب ان کے اپنی پسند کا جزاک اللہ جزاک اللہ بس زندگی جب سے میں نے شروع کی ہے یعنی مالک دو جہان نے اور مالکہ دو جہان نے جب سے مجھے زندگی دی ہے ایک ہی میری زندگی کا مقصد ہے علی علی کرنا صبح و شام تو میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر بھی آج میری لینڈ میں اس کرسپس ٹری کے سامنے جو ہے سارے ازادار سارے حسینی سارے ولائی مل کر میرے ساتھ پڑھیں حیدر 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 تیرے لیے دنیا یہ بنی ہے راز یہ ہم نے جانا رب نے اس پر لانت کی ہے جس نے تجھے نہ مانا تو رب کی گواہی حیدار تو دی کا سپاہی حیدار تو نے ہی بنائی مالا یہ سارے خدای حیدار حیدر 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 نظرین we are right outside Gaylord National Resort and Convention Centre and we will be with Irfan Yaza who is going to be here shortly so we are waiting for him actually he is here so let's have a discussion with him and we'll go inside and we'll show him Gaylord National and Resort Centre different the highest and all everyone jan everything Amazing hat He Shane है ड़े है दर है टार हम जा गार है जा खिर्लों है तेरे लिए दुन्या ये बनी है, रास ये हमने जाना रब ने उस पर लानत की है, जिसने तुझे ना माना देखो, जिसके ये इमान है कि रब ने उस पर लानत की है, जिसने तुझे ना माना जब मैं कहूंगा तू रब की गभाई तो फाद बुटफा कर बाबा जबना कहना है कर तो अधर तेरे लिए दुनिया ये बनी है, राज ये हमने जाना रब ने उस पर लानत की है, जिसने तुझे ना माना और तू रब की गभाई आहदार एसे नहीं ऐसे नहीं, नजब घुखिलत कई घुम्प अवाजों को तक आव्य मेरे काहिरात की जॉपत के आअथ को पहचान है तू रभ की गवाही, हैसली। थाल जौन नाजरीन हम महुजूद हैं गे लॉड के अंदर अग्षा हमारी इम जखाइब जाइब हैं। बहुत एक्साइड हैं जब लोग। हम इल्फान जखाइब से ये सवाल करें कि आप यहां पे मौझूद हैं अमेरिका में। आप इतनी महुपते सम्मेट के जा रहे हैं लोगों की, क्या ताफ्रा आपके लोगों के हावाले से? मैं क्या कहूं? अमेरिका को ये साधत हासिल है, मैं ये कहूंगा, कि पूरे अमेरिका को ये साधत हासिल है, कि इर्फाने अजा ने वहां 40 दिन गुजारें, जो आज से पहले जिन्देगी में कभी नहीं हुआ, और यकिनन ये आपकी महबतों की वज़े से हो पाया है, मैं अपने बच्चों से और अपने घर से दूर, मौला के जिकर में मसुफ और मुखतलिफ स्टेट्स में यहां, मैं नाखानी की, मन्गबत खानी की, बहुत ही उमदा, और इस बार एक और अच्छा काम ये हो सका, इस चालिज दिन की वज़े से, कि बहुत अच्छे अच्छे लोगों से मुलाकात रही, जिसमें मैं अरशाज जाफरी साब का तसकारा करना बहुत जरूर समझगा, विर्जिनिया में हमारे बहुत ही अच्छे इर्फानेजा टीम के, यू समझें कि रूह रवा, अरशाज जाफरी साब के घर पे मैंने तकरिबन एक महीना कया, और वहीं से कभी न्यूजर्सी, कभी मैरिलेंड, कभी नियॉर्क, कभी इस तरह से सारा सफर करके, तो उसे हब हमने बना लिया, और वहीं बैटके, मैंने सारा जो है, वो जिकरि मुहमद और आले मुहमद का परचार किया, मौला इनके घर को और इनकी फैमिली को सदा बाद और शाद रखे, अच्छा हमारे सारा टीम भी मौजूद है, जिस तरह आपने हमारे हम देखे रहेंगे, सब के सब बड़े एंजॉय करेंगे, बड़े एकसाइटेड हैं सब लोग, हम थोड़ा सा उसे भी बात कर लीगे, हाँ, उसे भी बात करेंगे, बड़े नाजरीन हम मौजूद हैं, गे रोड रिजॉर्ट सेंटर में, अब बड़े ही हमारे साथ टीम है, इर्फान याज़ा टीम बहुत इंजॉय कर रहे हैं, सब लोग बहुत इंजॉय कर रहे हैं आपे, क्रिस्मस की आमद आमद है, जैसे कि मैंने पहले भी जिक्र किया था, तो इर्फान याज़ा हमारे साथ फिर मौजूद हैं, इंटर्विव को फिर मजीद आगे बढ़ाते हैं, और उसे थोड़ा से जो इर्फान याज़ा टीम जो बन रही है, इर्फान भाई, उस हवाले से थोड़ा से रोशनी डालें कि उसके अगराज मकासित क्या होंगे, जिससरा आपने, जिससरा मैं भी उसका मेंबर हूँ, लेकिन हमारे अज़दारों को जो है, पूरी दुनिया में जो अज़दार आपको जानते हैं, आपको महबद करते हैं, उससे सुनना चा मैं इर्फाने अज़दा टीम के हवाले से जो भी इस टीम का इससा बनना चाहरा है सारी दुनिया में, मैं चाहूंगा ये दावत याम है, हर आने वाले हुर के लिए रास्ता खुलाएं, जो आए इर्फाने अज़दा टीम में परवर्दिगार से मेरी ये खाईश है, कि प करने वाले हैं, किसी बारगाह के प्रेज़देंट हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं, वो इर्फाने अज़दा टीम का हिस्सा बन सकते हैं, ताकि सारी दुनिया में तमाम लोग एक दुसरे से कनेक्शन में रहें, मेरा ये ताकि कोई भी मैं अगर अमेरिका आया, मैंने का भी मैं को अमेरिका में आने के बाद, जिस तरह हमारे दयारे गहर में जिस तरह से लोग आते हैं, इसी तरह पाकिस्तान में अज़दारी से दुश्योदा के प्रमोशन के लिए, उसके फरोग के लिए इर्फान एज़दा टीम हर वक्त कोशा रही है, इर्फान भाई, जो हमारी ब अली अक्बर साहब हैं, अली अबाद साहब हैं नियॉयोर्क में, तो इनकी जो माशाला से मुक्तलिफ लोग जो है, इस टीम में शामिल हो रहे हैं, तो थोड़ा सा इस हवाले से बताएं लोगों को, हमारे अज़दारों को, मुमिन एकराम को जो पूरी दुनिया में देख सबका एक दूसरे से कनेक्शन हो, सबसे में मकसद तो इसका ये है, और हराने वाले हुर के लिए रास्ता खुला है, जो आना चाहे अरफान एज़दा की टीम में, वो आ सकता है, और जब वो आ जाएंगे तो इसके अगराज और मकासिद ये फॉर्म क्यूं किया गया इरफ है, हैदर रिजी साहब, हमने मुक्तलिफ मौजबात पे उन से बात की, और हमें हमारी खुश नसीवी रही कि फाइवर नू चैनल को उन्होंने टाइम दिया, हमने उनके मुक्तलिफ कलाम सुने, हम इंतहाई शुकर गुजार हैं, और उमीद करते हैं, कि आप हमने किसी नई नई शक्सियत के साथ मौजूद होंगे, आपके साथ नई प्रोग्राम में, देख चले ही फाइवर नू चैनल सलमान बना दे, जब जिस वक्त जिसे भी चाहे तू सलमान बना दे